दोस्तो रात में सोने से पहले क्या करना चाहिए जो आपके लिए लाबदायक हो सकता है आपको नुकसान नहीं पहुँचेगा तो सबसे पहले आपको सोने से पहले घर के सभी दर्वाजे चेक कर लेना होगा गयस का रेगुलेटर को बिसेस रूप से चेक करके बंद कर देना है और भगवान को धनिवाद दे कर सोना है कि आपका जिवन सुखी है आप हर बिमारी से बचे हुए हैं और आपको अच्छी बाते सोचना है रात में सोने से पहले आप अपने partner को time दे सकते हैं आप अपने partner से बात कर सकते हैं ठीक हैं जो आपका जीवन साथी होगा उससे बात कर सकते हैं या किसी से भी बात कर सकते हैं और रात में सोने से पहले मूँ हाथ दो कर ही सोना चाहिए पैर हाथ और मूँ कान दो के सोना चाह और सोने से पहले mobile बिल्कुल भी यूज नहीं करना यानि सोने से एक घंटा पहले ही mobile यूज करना बंद कर देना चाहिए और सोने के समय mobile का notification और native बंद करना चाहिए अगर ऐसा नहीं करते तो बिच बिच भी notification से आपके निंद खराब हो सकती है और आपको हमेशा गहरी निंद लेना हुआ यानि कुछ भी नहीं सोचना है आपको बिल्कुल अच्छी चीजे सोच कर सोना है और कल जो जोरी काम है उसे आप पहले से सूची बना ले पहले सी सोच ले कि कल क्या क्या काम करना है इससे आप भूलेंगे नहीं आपको अगर नीत नहीं आ रहे तो आप कुछ आप हो भी कर सकते हैं जो आपको पसंद है या आप अच्छी किताबे पढ़ सकते हैं जो आपके मन को बहला फुसला सके इस तरह के वीडियो रेगुलर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आकन दबा दें तके न